नवश्कार आप देख रहे हैं DNX TV मैं हूँ निशा बात करेंगे बड़ी खबर में कौन सी खबर रही सुर्खियों में 36 गड़ में एक और नकसर सहयोगी गिरफतार कांकेर नकसरियों के शहरी नेटवर्क के मामले में फरार चल रहे आरोपी वरुन जयन को राजनानगवा पुलिस ने गिरफतार कर कांकेर पुलिस को सौप दिया है पुलिस देर रात वरुन को लेकर कांकेर पहुँची नकसलियों के शहरी नेटवर्क के मामले में अब तक कांकेर पुलिस के सिकंजे में 14 आरोपी आ चुके हैं 13 आरोपी पहले ही पकड़े जा चुके थे जबकि वरुन जेन काफी समय से फरार था जिस पर कांकेर पुलिस ने 10 अजार का इनाम भी घोशित कर रखा था बता दे की वरुन जेन का भाई निसांत जेन पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है सांसा सुनिल सोनी का P.S.O. कोरोना पॉजितिव राज में कोरोना वैरुस के मामले लगतार बढ़ते जा रहे हैं राजधानी में आज 5 नए कोरोना मरिज मिले हैं सांसर सुनिल सोनिका पी एसो कोरोना पॉजिटिव मिला है वहीं एम्स के चार कर्मचारी भी संक्रमित पाए गए हैं गौर तलब है कि प्रदेश में अब तक 3018 पॉजिटिव के सामने आए हैं 36 गर में अब एक्टिव मरीजों की संख्या 642 हो गई है SSP अजय यादों ने पुलिस अधिकारियों की बुलाई बैठक बदमासों की सूची तयार अपरात पर लगेगा अंकुष राजधानी SSP यादों ने पुलिस अधिकारियों की बैठक बुलाई 6 थानों के 28 बदमासों की गुंडा निगरामी सूची तयार अप्रात पर अंकुष लगाने के दिसा निर्देश दिये गए चीन से तनाओ के बीच ले पहुँचे PM मोदी अधिकारियों से की बात चीन से बॉर्डर पर जारी तनाओ के बीच प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार सुबा ले पहुँचे PM मोदी का ये दोरा अचानक था जिससे हर कोई चौक गया PM मोदी के साथ इस दोरान चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ बिपिल रावत भी मौजूत रहे यहाँ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को सेना वायू सेना के अधिकारियों ने जमीनी हकीकत के जानकारी दी कानपूर में बदमाज को पकड़ने गई पुलिस टीम पर फायरिंग DSP समिट आठ सहीद कानपूर में एक हिस्ट्री शिटर को पकड़ने गई पुलिस टीम पर बदमाजों ने गोलिया बरसा दी इसमें एक छेत्रा दीकारी यानि डिप्टी स्पी समिट आठ पुलिस कर्मी शहीद हुए हैं हमले में साथ पुलिस कर्मी घायल भी हुए हैं कानपूर के चौबेपूर थाना इलाके में पुलिस के विक्रु गौमे दबिश दी थी पुलिस यहां हिस्ट्रे स्विटर विकास दुबे को पकड़ने गई थी देश में करीब 21,000 नए मामले कुल मरीजों का आकड़ा 6.25 लाग के पाल देश में पिछले 24 घंडों में कोरोना के करीब 21,000 नए मामले सामने आए हैं सुक्रुवार को स्वास्त मंत्राला की ओर से जारी अपडेट के मुताबिक देश में कुल कोरोना मरीजों की संख्या 6.25,544 हो गई है जिसमें 18,213 लोगों की मौत हो चुकी है अब तक करीब 3,80,000 लोग ठीक हो चुके है 15 अगस्त को लॉंच हो सकती है कोरोना की देशी वैक्सिन को वैक्सिन कोरोना के पड़ते संक्रमन के बिच एक अच्छी खबर आ रही है 15 अगस्त को कोरोना की वैक्सिन को वैक्सिन लॉंच हो सकती है इस वैक्सिन को फर्मा इस्ट्यूकल कमपनी भारत बायोटेक ने तयार किया है भारत बायोटेक और ICMR की तरफ से वैक्सिन लॉंचिंग संभव है हाल ही में को वैक्सिन को यूमन ट्रैल की इजाज़त मिली है ICMR की ओर से जारी लेटर के मुताबिक 7 जुलाई से यूमन ट्रैल के लिए इन्रोल्मेंट शुरू हो जाएगा इसके बाद अगर सभी ट्रैल सही हुए तो आशा है कि 15 अगस्ति तक को वैक्सिन को लॉंच किया जा सकता है मशूर कोरियोग्राफर सरोज खान का निधन 3 बल चीता नेशनल एवाड मशूर कोरियोग्राफर सरोज खान का कारडियक अरेस्ट के कारण निधन हो गया 71 वर्ष की सरोज खान ने दुन्या को अलविदा कह दिया लेकिन उन्होंने अपने पीछे कई मशूर गाने विरासत के तौर पर छोड़ दिये, जिनमें उनके डांस की प्रतिबा देखते ही बनती है सरोच खान दरा कोरियोग्राफ किये गए कई मशूर गानों को माधूरी दिख्षिच श्री देवी एश्वरिया रह जैसी टैलेंटेड एक्टरेस का चहरा मिला और उनकी जोड़ी ने बॉलिवुड में धूम मचाई कोरियोग्राफी में सरोच खान ने सबसे अधिक 8 हवाट जीत कर रिकॉर्ड बनाया था क्रिकेट की वापसी को लग सकता है जटका प्रैक्टिस मैच में ही स्टार ओल राउंडर में दिखे कोरोना के लक्षन इंग्लेंड में चार महीने के बाद प्रैक्टिस मैच के जरिये क्रिकेट की वापसी हुई है महमारी के खत्रे के बिच खेले जा रहे हैं इस प्रैक्टिस मैच में सैम कुरन में कोरोना वाइरस के लक्षन दिखे हैं इंग्लेंड क्रिकेट बोर्ड ने जानकारी दी है कि सैम कुरन को आइसो लेसर में भेज दिया गया और वह इस मैच में हिस्सा नहीं लेंगे कोरोना वायरस की जाच के लिए कुरन का सैंपल लिया गया है आज की बड़ी खबरों में इतना ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे आने वाले वीडियो की अगली नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन पर क्लिक करें